हाय दोस्तों, A for चाय में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप व्हाट्सएप पे status को download kaise kar सकते हैं, या फिर दोस्तों अगर आप व्हाट्सएप में status जो भी है उसे download करके अपने गैलरी में लाना चाहते हैं तो कैसे लाएंगे, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप व्हाट्सएप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और यहाँ पे उसके बाद अपडेट वाला ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका status लगा हुआ मिलेगा फ्रेंड का, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, उस status को पूरा वॉच कर लेना है, यानी कि पूरा देख लेना है। तो चलिए हम इस status को अभी पूरा फ़िलहाल के लिए यहाँ पे देख लेंगे। तो यहाँ पे हमने status को देख लिया है, अब हम बैक आते हैं। दोस्तों बैक आने के बाद अब आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में आप एक ऑप्शन यहाँ पे एप्लीकेशन को ओपन करेंगे जहाँ पे फाइल my file का ऑप्शन मिलता है, आप इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे ऊपर में एक ऑप्शन मिलेगा जो थ्री डॉट का आइकन दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है और सेटिंग्स वाला ऑप्शन में आपको क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है डिस्प्ले हिडन फाइल, यानी कि ये डिस्प्ले का हिडन फाइल जो है इसे आपके फ़ोन में ये बंद रहता है, तो आपको फिर कि इसे ऑन कर देना है, यानी कि चालू कर लेना है। फिर बैक आएंगे, चालू करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है डिवाइस स्टोरेज का, ओके, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एंड्रॉयड का, एंड्रॉयड वाला ऑप्शन में जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है मीडिया का, तो मीडिया वाला ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। क्लिक कर लीजिए। उसके बाद मिलेगा कि व्हाट्सअप डॉट, यहाँ पे कॉम डॉट व्हाट्सअप की ऑप्शन मिलेगा आपको, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे व्हाट्सअप एप्लीकेशन रहेगा, आपको इस पे क्लिक कीजिए और आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा मीडिया का, इस पे क्लिक करेंगे और फिर आपको ऊपर की तरफ यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा status का, चलिए इस पे हम क्लिक करेंगे। अब जो भी हमने download किया था वो यहाँ पे शो हो रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसे अपना गैलरी में कैसे लाते हैं, तो अपना गैलरी में लाने के लिए आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे में देखिए थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पे क्लिक कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक कीजिए। अब ये पूछ रहा है कि आपको किस में डाउनलोडिंग करना है, तो सिंपली आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा download, ओके, इसमें आपको यहाँ पे download वाला ऑप्शन में क्लिक करके और यहाँ पे पेस्ट here वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे पेस्ट सक्सेसफुली हो गया। अब आप आपको बैक आना है और अपना गैलरी एप्लीकेशन को ओपन, चलिए ओपन करके आपको दिखाता हूँ। तो वही वाला आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आ चुका है। तो इस तरीके से आप download करके अपने गैलरी में रख सकते हैं।